धान की खरीद को लिके बड़ी खबर पंजाब में एक अक्टूबर से धान की खरीद शुरू होने माली है लेकिन इससे पहले ही राजे और केंद्र खरीद अजेंसियों की चिंता बढ़ गई है कहा जा रहा है कि पंजाब के सरकारी गोदामों में नई उपच को रखने के लि इस खरीब सीजन में धान की बंपर पैदावार की उम्मी जताई है करीब 185 लाग तन धान उत्पादन का नुमान है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक गोदामों में पिछले सीजन का 192 लाग तन अनाज भरा हुआ है जिसमें 125 लाग तन चावल, 60 लाग तन गेहु और 7 ला होती है ताकि ताजा खरीदे के धान के भंडारन के लिए जगा बनाई जा सके उनका कहना है कि भारी मातर में श्टॉक होने के कारण अक्टूबर में धान खरीच सत्र शुरू होने पर जगा की कमी का संकट खड़ा हो सकता है आपको बता दे खाद एम आप पूर्ती भी भा हाना कि गोदामों में जगा की कमी बताई जा रही है धान की खरीच को लिके बड़ी खबर पंजाब में एक अक्टूबर से धान की खरीच शुरू होने माली है लेकिन इससे पहले ही राज्ये और केंद खरीच अजेंसियों की चिंता बढ़ गई है कहा जा रहा है कि पंजाब के सरकारी गोदामों में नई उपच को रखने के ये पर्रयाब जगा नहीं है क्योंकि पहले से ही गोदामों में धान और गेहूं के बफर स्टॉक है ऐसे में खरीच अजेंसिया गोदामों में भरे अनाजों को खाली करने की कोशिश कर रही है खास बात ये है कि राजची के खरशिवी भाक ने इस खरीब सीजन में धान की बंपर पैदावार की उम्मी जताई है करीब 185 लाग तन धान उत्पादन का नुमान है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक गोदामों में पिछले सीजन का 192 लाग तन अनाज भरा हुआ है जिसमें 125 लाग तन चावल, 60 लाग तन गेहूं और 7 लाग तन धान है ऐसे में देगर धान के भंडारन के लिए जगा बनाई जा सके उनका कहना है कि भारी मातर में स्टॉक होने के कारण अक्टूबर में धान खरीश सत्र शुरू होने पर जगा की कमी का संकट खड़ा हो सकता है आपको बता दे खादे अमम आपूर्ती भी भाग के गधिकारी ने बताय कि हम स्टॉक को उब्भोकता राजु में ले जाने की कोशिश कर रही है सितंबर में इसमें तेजी आने की उम्मीद है तो इस वक्ती बड़ी खबर आ रहे हैं पंजाब से जहां एक अक्टूबर से धान की खरीश शुरू हो जाएगी हाना कि गोदामों में जगा की कमी बत किसान तक खाना है तो उगाना है